रुख करेंगे पंजाब का जहां पर पार्टी के भीतर चल रही अंतर कले को खत्म करने की कमान अब सोनिया गांधी ने खुद ले ली है सुत्रों के बताब है पंजाब कॉंग्रिस के सीनर नेताओं को 20 जुन को बैठट के लिए दिल्ली बुला गया है बजोट सिंग सिद्धू और क्यापिन अमरिंदर सिंग भी इस बैठट में शामिल होंगे सोनिया गांधी की तरफ से दोनों मिलेताओं के बीच जारी मनमुटाव को खत्म करने की कोशिश की जाएगी सतेन चोहान इसपग जोगए हैं आम आज से दौर जानकारी के साथ की राजनीती की बात करें तो अकाली दल ने बहुजL समाज पार्टी कि साथ गटपंदन कर लिया है और अकाली दल अकरामस तरीके से कहीना सिह क्लमिल कर पंजाब की राजनीती कहीना और गर्माने लगी है विधान सभा चुनाओं में 6-7 महीने का वक्त बचा है ऐसे में कॉंग्रेस अभी तक यही नहीं पैव कर पा रही है कि कौन मेता किस भूमिका में होगा और कॉंग्रेस के अंदर की जो लड़ाई है वो किसी से छिती नहीं है जग जाईर है कॉंग्रेस के अपने ही मंतरी विधायक अपने ही मुख्य मंतरी के खिलाब निशाना साथ रहे हैं कॉंग्रेस की हाई कमान ने 3 मेंबर्स की कमेटी बनाई थी उस कमेटी ने आला कमान को रिपोर्ट सौब ती है अब उसके बाद ये कहा जा रहा है कि 20 जून को कैप्टन अमरेंदर सिंग नवजो सिंग सिद्धू के अलावा दो तिन और वरिष्ट नेता हैं उनको बुलाया जा सकता है और इनको एक टेबल पर आमने सामने बैखा कर बात की जा सकती है जिसमें मुक्य फार्मूला यही रहेगा कि चुनाओं से पहले इसके पास क्या भूमिका होगी और आगे ये जो अंतर कल्या है ना हो और इसको यही पर फुल स्ट्रॉप लगाया जाए इन बातों की चर्चा के लिए तमाम बने बिताओं को दिल्ली में बुलाया जाए